कभी ऐसा आप लोगों के साथ हुआ है, आप अपने आर्डिनो कोड को कंपाइल करने की कोशिश कर रहे हैं और सडनली आप लोगों को एक बहुत ही ज्यादा इरिटेटिंग मैसेज देखने को मिलता है, नो सच ए फाइल और directory. अगर हाँ तो आप लोग अकेले नहीं हो, इस प्रॉब्लम को काफी सारे लोग फेस करते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि एक्चुअली में ये एरर होता क्या है। अगर आप ये एरर फेस कर रहे हो, आपका कोड कंपाइल करते वक्त आपका ArduinoDroid ये बोलने की कोशिश कर रहा है कि वो फाइल या लाइब्रेरी मिसिंग है जो आपके इस कोड में इंक्लूडेड है। जैसे कि मेरा ये कोड है, इसमें आप लोग देख सकते हैं काफी सारे लाइब्रेरीज को मैंने यूज किया है। ये मेरा खुद का लिखा हुआ रूम ऑटोमेशन का कोड है। तो यहाँ पर आप लोग काफी सारे लाइब्रेरीज को देख रहे हैं, लेकिन ये सारे लाइब्रेरीज को हम लोग तब तक यूज नहीं कर पाते हैं जब तक कि हम लोग इसको इंस्टॉल नहीं कर लें अपने IDE के अंदर। अब चाहे आप लोग एंड्रॉइड में ArduinoDroid को यूज कर रहे हो या फिर laptop या फिर कंप्यूटर में Arduino IDE को यूज कर रहे हो, तो इसी चीज का सॉल्यूशन आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। बेसिकली आज की वीडियो में मैं आप लोगों को इसके आने का दो रीजंस बताऊंगा और इन दोनों का सॉल्यूशन भी बताऊंगा। तो चलिए सबसे पहले इन दोनों रीजंस को देखते हैं, उसके बाद फिर इसके सॉल्यूशन को देखेंगे। पहला है मिसिंग लाइब्रेरी। आप लोगों की कोड में जो लाइब्रेरी इंक्लूडेड है वो ArduinoDroid या फिर Arduino IDE के अंदर इंस्टॉल नहीं है, जिसकी वजह से आप लोगों को ये एरर देखने को मिलता है। और दूसरा है इनकरेक्ट स्केच फोल्डर स्ट्रक्चर। आपकी जो एडिशनल फाइल है उन्हें आपके मेन डॉट I N O file के साथ सेम स्केच फोल्डर के अंदर होना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले हम इसी का सॉल्यूशन देखते हैं। तो आप लोगों में से काफी सारे लोग ऐसे हैं जिनको कोडिंग नहीं आती है और आप लोगों को अगर अपने प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना है तो फिर आप लोग बने बनाए कोड का सहारा लेते हैं। जैसे कि आप लोग google पर जाएंगे और सर्च करेंगे अपने प्रोजेक्ट से रिलेटेड, तो आप लोगों को किसी ना किसी वेबसाइट से कोई ना कोई कोड देखने को मिल जाता है। आप लोग सिंपली सा उसको डाउनलोड कर लेंगे अपने फाइल मैनेजर के अंदर। लेकिन कभी-कभी होता यह है कि आप लोगों का जो डॉट I N O file होता है आप लोग सिर्फ उसी को डाउनलोड करते हो। कभी-कभी होता यह है आप लोग जिस भी प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हो उस प्रोजेक्ट का जो फाइल है डॉट I N O file के साथ उसके साथ डॉट एच फाइल यानी कि हेडर फाइल भी होता है, तो आप लोगों को उसको भी डाउनलोड करना पड़ता है। लेकिन आप लोगों में से काफी सारे लोगों को पता नहीं होता है कि हेडर फाइल क्या होता है। आप लोग डॉट I N O file को अपने IDE के अंदर इंपोर्ट करते हो और इंपोर्ट करने के बाद उसको कंपाइल करने की कोशिश करते हो तो ये एरर देखने को मिलता है। तो इसका सॉल्यूशन यही है कि आप लोग जिस भी वेबसाइट से कोड को डाउनलोड कर रहे हो उस वेबसाइट पर आप लोगों को वापस से जाना है और आप लोगों को सर्च करना है। अगर उस वेबसाइट पर उस वेबसाइट के जिस भी सेक्शन से आप लोगों ने कोड को डाउनलोड किया है आप लोगों को वहां पर यह देखना है कि डॉट एच फाइल है कि नहीं। अगर होगा तो आप लोगों को उसको डाउनलोड कर लेना है। अब डाउनलोड करने के बाद आप लोगों को मैं यहाँ पर सिंपल सा स्टेप बताता हूँ, आप लोगों का ये प्रॉब्लम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो इसके लिए आप लोगों को अपने फोन के अंदर या फिर laptop यूज कर रहे हैं तो laptop कंप्यूटर के अंदर आप लोगों को अपने फाइल मैनेजर के अंदर आना है। आप लोगों को यहाँ पर होम directory के अंदर एक फोल्डर बना लेना है, किसी भी नाम से बना सकते हो, जैसे कि आप लोग जिस कोड पर काम कर रहे हो, जो भी आप लोगों के प्रोजेक्ट का नाम है आप लोग उस नाम से भी अपने फोल्डर को बना सकते हो। तो अभी मैं आप लोगों को यहाँ पर एक एग्जांपल लेकर दिखाता हूँ E S P eight two double six WiFi project यानी कि वाईफाई आरजीबी प्रोजेक्ट। तो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने अपने इस प्रोजेक्ट का एक फोल्डर बना रखा है E S P eight two double six underscore complete WiFi R G B. तो इसके अंदर मैं जाऊंगा तो आप लोगों को यहाँ पर दो कोड देखने को मिल रहा है। एक है सेम नाम से यानी कि E S P eight two double six complete R G B WiFi dot I N O और दूसरा यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इंडेक्स डॉट एच। अगर आप लोगों का कोई सा भी प्रोजेक्ट है और उस प्रोजेक्ट के लिए आप लोगों ने इंटरनेट से कोड को डाउनलोड किया है zero point zero one वन परसेंट चांस होता है कि आप लोगों को ये फाइल देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर सिंपली सा मेरे कहने का वही मतलब है कि आप लोगों को एक बार चेक कर लेना है कि हेडर फाइल इसके साथ है या फिर नहीं, और अगर नहीं होगा तो उसके लिए मैं आगे की सेक्शन में आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करोगे। तो इतना काम करने के बाद अब आप लोगों को अपने आईडी के अंदर इस फोल्डर को नेविगेट करना है। इसके लिए मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाता हूँ, ArduinoDroid मैं ओपन करूंगा। ओपन करने के बाद मैंने जो फोल्डर बना रखा है उस फोल्डर के अंदर जाऊंगा, three dot sketch open from, open from के अंदर जाने के बाद डिवाइस में मैं जाऊंगा। अब यहाँ पर मैं सर्च करूंगा E S P eight two double six complete WiFi. तो यहाँ पर मेरा जो प्रोजेक्ट है वो मिल चुका है। अब यहाँ पर डॉट I N O file ही आप लोगों को नजर आएगा, डॉट एच फाइल नहीं आएगा। बस इसको सिंपली सा आप लोगों को ओपन कर लेना है। ओपन करेंगे, यहाँ से ओके कर देंगे। अब यहाँ पर गाइज आप लोग देख सकते हैं ऊपर में E S P eight two double six complete WiFi R G B और उसके बगल में है इंडेक्स डॉट एच। बस ये फाइल है, आप लोगों को ध्यान रखना है ये दोनों इंक्लूडेड हो तो फिर आप लोगों का कोड बहुत ही ज्यादा आसानी से कंपाइल हो जाएगा। अब चलिए मैं आप लोगों को इसको कंपाइल करके आप लोगों को दिखाता हूँ। तो गाइज यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि मेरा जो ये वाला कोड है कितनी ज्यादा आसानी से ये कंपाइल हो चुका है। तो गाइज अभी तो मैंने दिया सेकंड नंबर सॉल्यूशन। अब चलिए पहले वाले सॉल्यूशन की बात करते हैं, यानी कि मिसिंग लाइब्रेरी। इसके लिए आप लोगों को अपने लाइब्रेरी को डाउनलोड करना पड़ेगा। जैसे कि इस एग्जांपल में मैं यहाँ पर दूसरे कोड को ले रहा हूँ जो कि है मेरा रूम ऑटोमेशन का प्रोजेक्ट, जिसको मैंने खुद से डेवलप किया है। तो गाइज यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि इस प्रोजेक्ट के लिए मैंने काफी सारे लाइब्रेरीज का यूज किया है, लेकिन मैं यहाँ पर एग्जाम्पल ले रहा हूँ D H T stable dot H library का। यहाँ पर D H T stable dot H file not found. अब जैसे ही मैं इसको कंपाइल करने की कोशिश करता हूं तो यहाँ पर मुझे एक एरर देखने को मिला है, नो सच ए फाइल और directory. तो ये बेसिकली उसी वजह से आ रहा है। तो इसके लिए आप लोगों को सबसे पहले अपने लाइब्रेरी को google से डाउनलोड करना पड़ेगा। चलिए डाउनलोड करके देखते हैं। तो अगर आप लोग अपने स्मार्टफोन को यूज कर रहे हैं या फिर laptop या फिर कंप्यूटर को यूज कर रहे हैं, सिंपली सा आप लोगों को google क्रोम के अंदर आना है और क्रोम के अंदर आने के बाद आप लोगों को यहाँ पर सर्च करना है। आप लोग जिस भी लाइब्रेरी को सर्च कर रहे हो उस लाइब्रेरी का नाम देना है डॉट एच, उसके बाद फिर लाइब्रेरी दे देना है। जैसे कि मेरे केस में D H T stable dot H library है तो मैं इसका नाम देता हूँ D H T stable dot H library. अब मैं इसको सर्च करता हूँ तो मेरे केस में सबसे पहले नंबर पर ही इसका रिजल्ट आ गया है। हो सकता है कि आप लोगों का जो भी लाइब्रेरी आप लोग सर्च कर रहे हैं तो आप लोगों को यहाँ पर फर्स्ट रिजल्ट में देखने को नहीं मिले। आप लोगों को यहाँ पर अलग अलग वेबसाइट से जाकर उसको सर्च करना पड़ेगा। और मैं आप लोगों को यहाँ पर बताना चाहूंगा कि आप लोगों का 60 से 70% जो लाइब्रेरी होता है वो आप लोगों को गिटहब पर देखने को मिल जाएगा। तो इसके लिए मैं यहाँ पर ओपन करता हूँ इसको, और ओपन करने के बाद मुझे यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है कोड का। अगर आपके फोन में ये देखने को नहीं मिल रहा है तो सिंपली सा आप लोग अपने क्रोम ब्राउजर को डेस्कटॉप मोड पर कर लो, यानी कि आपको थ्री डॉट में जाना है। थ्री डॉट में जाने के बाद यहाँ से डेस्कटॉप साइट है उसको आप लोगों को टिक कर देना है। अब फिर आप लोगों को डेफिनेटली यहाँ पर कोड का सेक्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और यहाँ से डाउनलोड जिप वाले ऑप्शन के अंदर जाकर आप लोग अपने लाइब्रेरी को डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब मेरा लाइब्रेरी जो है यहाँ से डाउनलोड हो चुका है। सबसे पहले मैं अपने स्मार्टफोन के अंदर इसको करके दिखाऊंगा, उसके बाद फिर मैं अपने कंप्यूटर यानी कि laptop के अंदर इसको इंस्टॉल करूंगा। तो आप लोगों को अपने ArduinoDroid एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर थ्री डॉट के अंदर जाना है। अब यहाँ पर आप लोगों को एक सेक्शन देखने को मिल रहा है, एक ऑप्शन है लाइब्रेरीज का। इसके अंदर जाएंगे तो एक ऑप्शन है Add dot zip library इसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को अपने लाइब्रेरी का नाम देखना है। जैसे कि मेरे केस में डीएसटी स्टेबल लाइब्रेरी है तो यहाँ पर इसका ऑप्शन देखने को मुझे मिल गया है। इसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से ओके कर दूंगा। बस इतना करते ही एक से दो सेकंड में आपका लाइब्रेरी इंस्टॉल हो जाएगा। अब चलिए मैं आप लोगों को laptop में भी इसको करके दिखाता हूँ। laptop या फिर कंप्यूटर में भी ज्यादा कोई ट्रिकी नहीं है। तो इसके लिए आप लोगों को अपने Arduino IDE को ओपन करना होगा। अब विंडोज के अंदर, यानी कि विंडोज कहने का मतलब या फिर आप लोगों का डेस्कटॉप हो गया या फिर laptop हो गया, उसके अंदर आप लोग Arduino IDE में दो मेथड से आप लोग अपने लाइब्रेरीज को इंस्टॉल कर सकते हैं। सबसे पहला है कि अगर आप लोगों ने जिप फाइल को download किया है तो उसको डायरेक्टली आप लोग इंस्टॉल कर सकते हैं, और दूसरा मेथड मैं थोड़ी देर बाद बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं बताता हूँ कि डॉट जिप फाइल को आप लोग कैसे इंस्टॉल करेंगे। तो इसके लिए ऊपर में स्केच वाले सेक्शन के अंदर जाएंगे और जाने के बाद यहाँ से इंक्लूड लाइब्रेरी और add dot zip library same है जो कि आप लोगों को ArduinoDroid के अंदर देखने को मिल रहा था। इस पर मैं क्लिक करूंगा और यहाँ से जाने के बाद आप लोगों को सर्च कर लेना है कि कहाँ पर आप लोगों ने उस लाइब्रेरी को download किया है। तो मेरे laptop में मैंने एक फोल्डर बना रखा है, मैं इसके अंदर जाऊंगा और जाने के बाद गाइस आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो सिंपली से मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ से ओपन करता हूँ। बस इतना करते ही आप लोगों का लाइब्रेरी आपके IDE के अंदर इंस्टॉल हो जाएगा। अब मैं बताता हूँ कि दूसरा मेथड क्या है। इस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद ये बेसिकली लाइब्रेरीज वाला सेक्शन है। इसमें आप लोग अपने लाइब्रेरीज को सर्च कर सकते हैं। जैसे कि मुझे इंक्लूड करना है डीएसटी स्टेबल लाइब्रेरीज को, तो जैसे ही मैंने यहाँ पर सर्च किया मुझे रिजल्ट देखने को मिल गया है। अब यहाँ पर रिमूव का ऑप्शन इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पर ऑलरेडी इसको इंस्टॉल कर रखा है। अगर आप लोगों ने इंस्टॉल नहीं किया है तो यहाँ से आप लोगों को इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा। तो इसको सिंपली से आप लोगों को इंस्टॉल पर जाकर इसको इंस्टॉल कर लेना है। बहुत ही ज्यादा आसान है, आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अब मैं आप लोगों को इसको कंपाइल करके दिखाता हूँ। तो गाइस यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि मेरा कोड कितना ज्यादा आसानी से कंपाइल हो गया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं इससे रिलेटेड सारे सॉल्यूशन आप लोगों को बता दिया है। अब आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो आप लोग इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।